हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Truecaller को डिफ़ॉल्ट से कैसे हटाएं। अगर आप भी कोई कॉल करते हो या कोई कॉल आता है तो वो Truecaller पर आता है या Truecaller से डायल होता है, तो Truecaller को डिफ़ॉल्ट से कैसे रिमूव करें, आइए जानते हैं। देखिए, इसका कोई Truecaller में तरीका नहीं है, इसका तरीका अंदर सेटिंग में जाकर है। Truecaller से हम डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं पर Truecaller से हटा नहीं सकते। इसके लिए हमको सेटिंग में जाना होगा। सबसे पहले आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। तो ये रही मेरी फ़ोन की सेटिंग्स। आपका कोई सा भी फ़ोन हो, सब में लगभग सेम ही तरीका रहता है। नीचे की तरफ आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप्स, या आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स या ऐप परमिशन। आपको इस पर टच करना है। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। इस पर टच करो और यहाँ पे आपको मिलेगा फ़ोन ऐप, कॉल या फ़ोन मिलेगा, ढूंढिए। तो मैं नीचे की तरफ आता हूँ, मेरे फ़ोन में यहाँ पे फ़ोन नाम से है, जैसे ये वाला जो है फ़ोन नाम से है, तो मैं फ़ोन नाम से सर्च करता हूँ। तो नीचे की तरफ है मेरे फ़ोन में, मैं चेक करा देता हूँ आपको। तो नीचे जाता हूँ, ये रहा। तो ये मेरा डायलर पैड है पहले वाला, तो मैं इसको वापसी करूँगा। यहाँ पे आपको मिलेगा डिफ़ॉल्ट, नीचे की तरफ ढूंढिए, इस पर टच करिए और सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा डिफ़ॉल्ट और यहाँ पे मिलेगा कॉलिंग ऐप या Truecaller. इसको हटा के फ़ोन वाले या कॉल वाले को डिफ़ॉल्ट कर दीजिए और बैक कर दीजिए। अगर ये तरीका समझ में नहीं आता है तो आपको क्या करना है, आपको अपने डायलर पैड जहाँ से आप कॉल करते थे पहले, उस पर लॉन्ग प्रेस करना है। आपको मिलेगा ऐप इन्फो या ये वाला निशान, इस पर टच करना है। वही पेज फिर से आ जाएगा और सेट एज डिफ़ॉल्ट या कॉलिंग ऐप पे आइए और आपको इसे सेट एज डिफ़ॉल्ट कर देना है, डिफ़ॉल्ट ऐप पर लगा देना है। तरीका मैंने बता दिया है। एक और तरीका है, आप Truecaller को अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल कर सकते हो, तो भी Truecaller default से हट जाता है। वीडियो पसंद आई है लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।